Hi guys, welcome to Creating Wealth. Lincoln Pharma के क्वार्टर टू के रिजल्ट्स देखने की कोशिश करते हैं, किस तरीके से आते हुए दिखे हैं। और थोड़ा सा मैं सब में अगर बताऊं तो बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट हैं और बैक ऑन ट्रैक कह सकते हैं और दोबारा से बाउंस बैक अच्छा खासा आता हुआ दिखा है। और यहाँ से कहीं ना कहीं पोजीशन इसकी बनती हुई दिखेगी आपको और बेहतरीन। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, कैसी सिचुएशन है, क्या स्ट्रक्चर जो है चार्ट का बोल रहा है। तो सबसे पहले देखते हैं रेवेन्यू। इनकम के हिसाब से अगर आप देखेंगे तो इस बार जो इनकम आती हुई दिखी है वो समथिंग 164 करोड़ के आसपास की आती हुई दिखी है, जो कि प्रीवियस क्वार्टर और प्रीवियस ईयर वाले क्वार्टर से बहुत अच्छी खासी एबव है, <clears throat> देख सकते हैं आप। और यहाँ पे अगर बात कर लें हाफ ईयरली के हिसाब से भी तो 307 करोड़ के आसपास, 308 करोड़ के आसपास की इनकम है, जबकि 276 करोड़ की इनकम थी प्रीवियस ईयर सेकंड वो हाफ ईयरली के हिसाब से। तो यहाँ पे अगर आप देखें इनकम और साथ ही साथ आप देखें प्रॉफिट, तो दोनों में ही एक अच्छा खासा इजाफा देखने को इस बार मिल रहा है। 27 करोड़ के आसपास का प्रॉफिट है, जबकि प्रीवियस क्वार्टर में 19 करोड़ के आसपास का था और उससे पहले जो है 23 करोड़ के आसपास का था, उससे पिछले साल, पिछले क्वार्टर के अंदर, पिछले साल इसी क्वार्टर के अंदर। तो यहाँ पे अगर आप देखें जो इनकम है, जो प्रॉफिटेबिलिटी है, जिस तरीके से इंक्रीज हो रही है क्वार्टर ऑन क्वार्टर, कहीं ना कहीं थोड़ा सा एक अच्छा खासा जो स्केल अप जो हो रही है उसको कहीं ना कहीं देखते हुए स्टॉक के अंदर भी एक अच्छी खासी चाल आने वाले टाइम में बनती हुई दिख सकती है। तो मैं कहूँगा ये कंपनी ऐसी है कि जो बैक ऑन ट्रैक आती हुई दिख रही है और आने वाले टाइम में जो अचीवमेंट्स हैं, जो इनके जो अपॉर्चुनिटीज़ हैं, वो कहीं ना कहीं जो है ये भुनाती हुई दिखेगी। तो उन सब चीज़ों के हिसाब से अगर आप देखेंगे, यहाँ पे आप देखेंगे वो मैंने आपको स्टैंड अलोन दिखाया, आप देख सकते हैं कंसोलिडेटेड। तो स्टैंड अलोन कंसोलिडेटेड में हालांकि कोई चेंजेस नहीं है, सेम जो है फिगर्स हैं, लेकिन यहाँ पे अगर आप देखें जिस तरीके से ये एक ऐसा स्टॉक है, फार्मास्यूटिकल स्टॉक है, जिसके पास में काफ़ी वेराइटीज़ के जो है प्रोडक्ट हैं, हेल्थ सप्लीमेंट्स भी जो है ये कंपनी कहीं ना कहीं आने वाले टाइम में और एक बेहतरीन मुझे लगता है एक वैरायटी जो है लेके आएगी, जिस तरीके से जो है इसका काम है। तो Lincoln Pharma एक प्योर बेट है। अगर फार्मास्यूटिकल अगर स्टॉक की अगर बात करें या आपको अगर इस सेक्टर में अगर कोई स्टॉक लेना है तो यहाँ पे अगर चार्ट की बात करें तो चार्ट बहुत ही शानदार है इसका। तो आप देख सकते हैं कि एक अच्छा खासा इस समय पे बिल्कुल अपने हाई पॉइंट के आसपास इस समय पे स्टॉक ट्रेड कर रहा है। और पिछले एक महीने की अगर बात करें तो आप देख सकते हैं स्टॉक ने एक अच्छा खासा एक दायरा अपना बना रखा है और वहां उस दायरे में ही जो है कहीं ना कहीं घूम रहा है। तो यहाँ पे अगर बात करें, हालांकि थोड़े बहुत और स्टॉक्स हैं जिनके अंदर एक अच्छी खासी तेजी आ रही है फार्मास्यूटिकल स्टॉक्स में, लेकिन Lincoln Pharma वाकई में जो है एक अलग ही लेवल का स्टॉक है। और जिस तरीके से इसकी जो पोजीशन है, जिस तरीके से ये स्केल अप जो अपना मुझे लग रहा है आने वाले टाइम में अपना बिजनेस ये करते हुए दिखेंगे, और जो मैनेजमेंट है, जो कॉस्ट ऑप्टिमाइजेशन पे जिस तरीके से काम करती है, तो बहुत ही मुझे लग रहा है आने वाले टाइम में इस स्टॉक का फ्यूचर भविष्य जो है बहुत ही उज्जवल है। लेने लायक है ये स्टॉक, रख सकते हैं इसको थोड़े लंबे समय के लिए। और यहाँ पे जिस तरीके से एक scale up, bounce back, business revival की अगर थीम की अगर बात करें, हर जगह पे ये स्टॉक फिट बैठता है। इस बार का रिजल्ट भी इसका अच्छा आता हुआ दिखा है, तो आने वाले टाइम में कुछ और भी हम ऐसे रिजल्ट इस स्टॉक से देख सकते हैं। वीडियो अच्छे लगे तो लाइक जरूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। और जिस तरीके से आप कहेंगे कि कहाँ पे जो है इस स्टॉक को बाई करना चाहिए, मैं कहूँगा कि चार सौ पचहत्तर रुपये के आसपास का तो एक अच्छा खासा इसका एक डीप सपोर्ट है ही। अगर आपको पाँच सौ, पाँच सौ बीस, पाँच सौ तीस रुपये के आसपास भी अगर ये स्टॉक मिले तो आपको जरूर जो है ये स्टॉक बाई करना चाहिए। यहाँ से भी कहीं ना कहीं इसकी रेंज और हाई जाती हुई दिख सकती है। Thank you for watching this video.